हेलो class 10 के बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया एकदम। तो स्वागत है आपको आपके अपने YouTube channel education by Spyadav पे। मैं हूं Spyadav और आज फाइनली class 10 का विज्ञान प्रारंभ हो गया। और विज्ञान में भौतिकी का जो पहला चैप्टर है वो है प्रकाश का परावर्तन, उसको आज हम लोग प्रारंभ करेंगे और सबसे यूनिक तरीका से हम लोग प्रारंभ करेंगे। यूनिक तरीका जो आपको नहीं मिलेगा कहीं पे, यूट्यूब पे भी नहीं मिलेगा, ठीक है। अब कहिएगा सर यूनिक तरीका क्या है, ये सबसे अलग तरीका क्या है? तो जो इस लेक्चर में जो टॉपिक हम लोग कवर करने वाले हैं उस टॉपिक से जुड़ा हुआ वस्तुनिष्ठ प्रश्न लेक्चर के लास्ट में करेंगे। वस्तुनिष्ठ मतलब objective प्रश्न, क्योंकि चैप्टर समाप्त होते होते होने के बाद जब objective होता है तो बच्चा लोग कुछ टॉपिक भूल जाता है। और ये याद रखिएगा कि जो भी टॉपिक पढ़ेंगे क्लास में ही समझ के जाएंगे, घरे याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, यही याद हो जाएगा आपको, ठीक है। हाँ, इस लेक्चर में हम लोग कौन सा टॉपिक को कवर करने वाले हैं, तो प्रकाश को पढ़ेंगे, यानी प्रकाश के परिभाषा, प्रकाश का स्रोत, प्रकाश की चाल किस माध्यम में कितना होता है, ये सब पढ़ने वाले हैं। और किस बोलते हैं कि प्रकाश की किस ऊर्जा को किस में बदला जाता है, ठीक है। तो चलिए भाई, सबसे पहले आप लोगों क्या है, welcome है, स्वागत है, ठीक है, आज के इस लेक्चर में। तो सबसे पहले यह ध्यान दीजिए कि भाई भौतिकी में हमको कितना चैप्टर पढ़ना है, class 10 के जो भौतिकी है उसमें कितना चैप्टर पढ़ना है। और ये भी प्रश्न आप लोग के मन में होगा कि सर किस बुक से पढ़ाएंगे, तो देखिए मेनली तो एनसीईआरटी ही है, लेकिन भारती भवन और एनसीईआरटी को दोनों को हम मिक्स करके चलेंगे, लेकिन ज्यादा प्रश्न को लेकर के है जो एनसीईआरटी को लेकर चलेंगे, ठीक है। तो चलिए, सबसे पहला चैप्टर है प्रकाश का परावर्तन, दूसरा चैप्टर है प्रकाश के अपवर्तन, तीसरा जो चैप्टर है मानव नेत्र वायुमंडलीय अपवर्तन वर्ण विक्षेपण, चौथा जो चैप्टर है क्या, विद्युत धारा, पांचवा चैप्टर क्या है, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, और जो छठा चैप्टर है वो क्या है, ऊर्जा का स्रोत। एक और है सातवां, जिसको प्रायोगिकी बोलते हैं, जिसको हम लोगों को नहीं पढ़ना है। यह 6 चैप्टर आपको पढ़ना पड़ेगा इसमें, ठीक है। हाँ, दिखा देते हैं कि objective कितना लाया है। तो आज के क्लास में 15 objective आपको मिलेगा। कितना objective मिलेगा? 14 objective आपको मिलेगा आज के क्लास में, ठीक है। इस प्रकार का क्लास करने के बाद जितना हम लोग पढ़ेंगे ना उसी से जुड़ा हुआ ये objective है, याद रखिएगा। क्लास जो भी टॉपिक हम पढ़ेंगे उस टॉपिक से जुड़ा हुआ ये objective है। क्लास करने के बाद वो objective का आप खुद से जवाब दीजिएगा, अगर आप सही से पढ़े तो, स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए भाई, सबसे पहले जानते हैं कि ये भौतिकी जो होता है वो होता क्या है, ठीक है। ये फिजिक्स है, what is physics, यानी भौतिकी क्या है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले भौतिक विज्ञान क्या होता है, तो आइए, यह जो है भौतिक विज्ञान क्या है, तो यह विज्ञान की एक ऐसी शाखा है जिसके अंतर्गत हम लोग प्रकृति में होने वाली प्राकृतिक घटनाओं के बारे में अध्ययन करते हैं। अच्छा, जो प्रकृति में जो जो अध्ययन हम लोग जो घटना होता है, ठीक है, यहाँ पर प्रकृति में होने वाली प्राकृतिक जो घटना क्या क्या होता है, वर्षा का होना, धूप का होना, छांव का होना ना, बिजली का कड़कना, यही सब क्या होता है, प्राकृतिक घटना है। ठीक है, तो मौसम का बदलना जैसे उदाहरण में हो गया, ठीक है, बादलों का बनना, वर्षा का होना ना, चंद्र तथा सूर्य ग्रहण आदि, ये सब जो है ना, हमने बोला ना कि ये सब क्या है आपका, ये प्रकृति में प्राकृतिक घटना है। ठीक है, तो याद हुआ ये। हम अगर पूछेंगे कि भौतिक विज्ञान क्या है, तो भौतिक विज्ञान विज्ञान की ऐसी शाखा है जिसके अंतर्गत हम लोग प्रकृति में प्राकृतिक घटनाओं के बारे में अध्ययन करते हैं। ठीक है, क्या बोले हमने, हमने क्या बोला, हमने बोला कि भौतिक विज्ञान विज्ञान की एक ऐसी शाखा है जिसके अंतर्गत हम लोग प्रकृति में, ये जो हम लोग जो है किस प्रकृति में जी रहे हैं, प्रकृति में होने वाली प्राकृतिक घटनाओं का अध्ययन करते हैं। चलिए तो क्लियर हो गया। आइए, सबसे पहला जो टॉपिक है वो है प्रकाश क्या है। सबसे जो पहला टॉपिक है इस चैप्टर का वो क्या है, प्रकाश क्या है। तो प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जिसकी सहायता से हम लोग वस्तु को देख पाते हैं। ठीक है, बात समझे। अब कोई कहेगा सर हम आंख से देखते हैं वस्तु को, तो तुमको बात एक बार सुनिए, बात को ध्यान दीजिएगा। ठीक है, हम क्या बोल रहे हैं, हमने बोला कि प्रकाश एक प्रकार का ऊर्जा है जिसकी सहायता से हम किसी वस्तु को देखते हैं या देख पाते हैं। या बोलेंगे प्रकाश वह कारक है जिसकी सहायता से हम किसी वस्तु को देख पाते हैं। याद रहेगा प्रकाश क्या है, प्रकाश वह कारक है जिसकी सहायता से हम किसी वस्तु को देख पाते हैं या देख सकते हैं। अब कहिएगा सर हम आंख से देखते हैं। सुनिए, एक वस्तु को अब मान लीजिए कि घर में तो सबके पास बिजली है और लाइट जब कट जाता है तो अंधेरा के वस्तु देख लेते हैं, अखिया तो ये है, अखिया से देख लेते हैं, आए नहीं ना। तो किसी वस्तु को देखने के लिए प्रकाश की उपस्थिति बहुत जरूरी है। ठीक है, अब कहिएगा एक बात ध्यान दीजिए, हम इस बात को महसूस किए हुए हैं, आप लोग भी महसूस किए होंगे, ठीक है, नहीं तो करके देखिएगा। आप जरूरी नहीं है कि आप रोशनी में है या अंधेरा में है, लेकिन जिस वस्तु को देख रहे हैं उस वस्तु को प्रकाश में होना जरूरी है। ठीक है, आप अंधेरा में चले जाइए, ठीक है, और कहीं आप मतलब दूर गए होंगे, घर से दूर गए होंगे और घर पे बल्ब जल रहा होगा, आप अंधेरा में होंगे, घर पर देखिएगा तो घर का सामान दिख रहा है। फील कीजिए, महसूस कीजिए इस चीज को। ठीक है, हम लोग इस चीज को फील किए हैं कि जब सड़क पे जाते हैं, दूर जाते हैं, अंधेरा में होते हैं और घर को देखते हैं तो घर पर का सब सामान दिखता रहता है। लेकिन अगर वही हम घर पर से बाहर गाछी का सामान देख पाते हैं रात को, रात को बोल रहे हैं, नहीं दिखता अंधेरा में, दिखता है नहीं दिखता है। लेकिन हम अंधेरा में रात में चले जाए गाछी में और वहां से घर को देखे तो जरूर दिखता रहता है, क्योंकि यहाँ प्रकाश है। ठीक है, अब आइए बताते हैं। मान लेते हैं ये सब, ये है आपका, ये सूरज है, ये क्या है, ये सूरज है, अच्छा दूसरा कलर से बनाना चाहिए, ठीक है। अब देखिए सूरज का ये प्रकाश है, बात को समझिए। यहाँ कोई वस्तु रखा हुआ है, यहाँ कोई ये वस्तु रखा हुआ है, देखिए यहाँ हमारी क्या है, आंख है, क्या है, आंख है। देखिए ध्यान से, ये क्या लक्की का ये सब कारण है ये, और आंख इधर ना बनेगा रे, देख रहा है ये आंख है, ठीक है। चलिए ये आंख है। अब देखिए इस वस्तु को हम कैसे देखेंगे, तो यहां से प्रकाश इस वस्तु पर पड़ेगा, यहां से प्रकाश इस वस्तु पर पड़ेगा, ठीक है। अब तब यहां से टकराने के बाद प्रकाश जो है हमारी आंखों के रेटिना पे समकोण बनाती है, ठीक है। अब तभी हम वस्तु आभास कर पाते हैं कि यहाँ एक वस्तु है। तो पहले प्रकाश जो होता है, या ये सूरज का प्रकाश हो, या बिजली का बल्ब हो, या लालटेन का प्रकाश, जलता हुआ लालटेन का प्रकाश हो, या जलता हुआ बिजली का बल्ब, कुछ भी हो, हम लोग तो आंख खोलते सीधे दिख जाता है, लेकिन सीधे दिख गया, लेकिन उसके अंदर कितना फिनोमेना हो रहा है वो समझिए। पर जिस वस्तु हम यहाँ पर देख रहे हैं दीवार पे, आप लोग भी देखिए दीवार, आप लोग कैसे देखिएगा, आप लोग तो हमको देखिएगा, ये लोग बोले ये दीवार पर देखे तो दीवार पे पहले ये बल्ब लगा हुआ है, उसका प्रकाश यहाँ पड़ा, वहां से टकराने पर हमारे आंखों के रेटिना पर आया, उसके बाद हम वस्तु वहां पे हम समंजन क्षमता कर पाते हैं कि ये वस्तु को यहाँ आभास कर पाते हैं कि यहाँ वस्तु है, दीवार है या कोई भी चीज, ठीक है। अभी पूरा रूम अंधेरा कर दिया जाए तो नहीं दिखेगा कि यहाँ दीवार है, आभास कर पाएंगे कि यहाँ दीवार है, जैसे इस रूम में हम रहते हैं तो पता चलेगा, लेकिन अंधेरा में नहीं दिखता है, ठीक है। बात समझ में आया? ये क्लियर हुआ कि प्रकाश क्या है? प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है, या बोल सकते हैं कि प्रकाश वह कारक है जिसकी सहायता से हम किसी वस्तु को देख पाते हैं, ठीक है। या प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जिसकी उपस्थिति में हम वस्तु को देख पाते हैं। कोई दिक्कत? तो भाई प्रकाश के कारण हमने क्या किया, वस्तु को देखा, ठीक है। अब अंखिया है ये है तोरा पास, तो तू वस्तु को कैसे देखेगा? पर अंधेरा में रख देंगे देख लेगा नहीं। अब तोरा, क्योंकि प्रकाश वस्तु को देखने के लिए प्रकाश का होना अनिवार्य है, आंख का भी होना अनिवार्य है। अब तुम्हारे आंख से नहीं देख सकता, दूसरा के आंख से देख लेंगे, कैमरा से देख लेंगे, लेकिन प्रकाश रहेगा तब ना कैमरों से देखेंगे। अब खाली आंख हमारा पास है, प्रकाश है नहीं तो देखेंगे कैसे? तो ज्यादा इंपॉर्टेंस क्या है, प्रकाश का होना, ठीक है। अब आपके आंख से नहीं दिखाई दे रहा तो हम कैमरा से देख लेंगे, दूसरा के आंख से देख लेंगे, लेकिन प्रकाश होना चाहिए। अब प्रकाश नहीं है तो 50 को भी आदमी का आंख अगर ले आएंगे तो वो देख नहीं पाएंगे, ठीक है। तो प्रकाश उस वस्तु पे पड़ना चाहिए जिस वस्तु को हमको देखना है। बात क्लियर हुआ क्या? हुआ क्लियर? देखिए हम स्लो इसलिए चल रहे हैं कि बोले हैं क्लास में ही इसको कंप्लीट करा देंगे, घर जाकर के याद करने की आवश्यकता नहीं है, रटना नहीं है, ठीक है, क्योंकि इससे जुड़ा हुआ हमने प्रश्न भी लास्ट में लाया है, उस प्रश्न का जवाब आप लोगों को खुद देना है। बात समझे क्या?
तो प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जिसकी सहायता से हम किसी वस्तु को देख पाते हैं या जिसकी उपस्थिति में हम किसी वस्तु को देख पाते हैं। बढ़ा जाए आगे, आइए वही बात हमने लिखा है। अब है प्रकाश का गुण। क्या है? प्रकाश जो है वो सीधी रेखा में चलती है। प्रकाश क्या है? सीधी रेखा में चलती है, हमेशा गमन जो करती है वो सीधी रेखा में। अब ऐसे ऐसे प्रकाश चलेगा क्या? नहीं, एकदम अगर मान लीजिए यहाँ पर अगर टच है तो ऐसे ये प्रकाश इस प्रकार चलेगा सीधी रेखा में, ठीक है, फैलती चली जाती है, कहीं आकर के एक बिंदु पर मिलती है, ठीक है। कभी कभी लेजर लाइट देखे है वो सीधे चलता है, है ना, सीधा जितना वो है उतना ही वो जाकर के वहां पर प्रकाश दिखाएगा, मेला वेला में बिकाता है सो। तो प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में गमन करती है, कोई दिक्कत? आइए, प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग है। प्रकाश को दो माध्यम में देखा गया है, दो रूप में देखा गया है। प्रकाश के दो रूप है, ठीक है, ठीक है। एक रूप है तरंग, एक रूप है कण। बात सुनिए, प्रकाश के दो रूप है, ठीक है। एक प्रकाश को बोला गया है कि कण है और एक बोला गया है तरंग है। फिर से प्रकाश के दो रूप हैं, ठीक है। क्या बोला गया? कभी कभी बोला गया कि प्रकाश कण है, कण समझते हैं पार्टिकल, और कभी कभी बोला गया कि प्रकाश क्या है? तरंग है। तो तरंग के रूप में क्या है? तो विद्युत चुंबकीय है। प्रकाश जो तरंग के रूप में क्या है? बोलिए फिर से, प्रकाश तरंग के रूप में क्या है? विद्युत चुंबकीय। आप लोग भी बोलिएगा, बराती में नहीं आए हैं आप लोग, पढ़ने आए हैं, बोलिए। और प्रकाश पूछेगा कण के रूप में क्या है? तो फोटोन है। क्या है? फोटोन है। सुनिए, प्रकाश जो है वो कण के रूप में क्या है? हमने बोला कि प्रकाश के दो रूप हैं, एक कण, प्रकाश को कण भी बोला जाता है। प्रकाश क्या है? तो कण है। प्रकाश क्या है? तो तरंग है। आगे पढ़ने को मिलेगा, विद्युत चुंबकीय तरंग में पढ़ेंगे कि प्रकाश एक प्रकार तरंग भी है, प्रकाश कण भी है, ठीक है, बात समझे। तो प्रकाश जो है वो कण के रूप में क्या है? कण के रूप में क्या है? फोटोन। फिर से बोलिए, प्रकाश कण के रूप में क्या है? फोटोन। और प्रकाश तरंग के रूप में क्या है? विद्युत चुंबकीय, ठीक है, विद्युत चुंबकीय तरंग है। प्रकाश तरंग के रूप में क्या है? विद्युत चुंबकीय तरंग है। और प्रकाश कण के रूप में क्या है? फोटोन। याद रहेगा क्या? चलिए, यह एक अनुप्रस्थ तरंग है। अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य वो आगे पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। वो जब हम पढ़ेंगे विद्युत चुंबकीय तरंग, जब पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, वहां पढ़ेंगे, ठीक है। हाँ, प्रकाश के गमन के पथ को हम किरण कहते हैं। प्रकाश जिस रास्ता पर गमन कर, अगर हम लोग जिस रास्ता पर गमन करते हैं, जहां चलते हैं उसको क्या बोलते हैं? सड़क। क्या बोलते हैं? सड़क बोलते हैं। लेकिन प्रकाश जिस रास्ता पर चलता है, अरे रोहन बराती में आते हैं, खड़ा हो जाओ, स्टैंड अप। बताओ, प्रकाश के कण के रूप को क्या कहते हैं? बोल, ससुर के नाम बता।
फाटल पूरा।
ससुर का नाम याद है? शादी होलो कि ना अभी ना होलो? अच्छा ठीक, रह दे, खा रहा नानी से ये गधा उघा रहा है। रात में करता क्या तुमरे? रोबरी, चोरी, डकैती। अच्छा रहने दे। प्रकाश कण के रूप में बताइए भाई, बताइए क्या है? फोटोन। प्रकाश तरंग के रूप में क्या है? विद्युत चुंबकीय तरंग। चलिए अब हमने क्या बोला कि प्रकाश जिस रास्ता पर चलेगा, जिस पैरा पर चलेगा, देहात में कहते ना कि पैरा में है ये दिन में चलिए, तो जिस दने पर प्रकाश चलेगा उसको क्या बोलेंगे? किरण। प्रकाश जिस पथ, पथ मतलब रास्ता, जिस रास्ता पर चलता है उसको क्या बोलते हैं भाई? किरण रे बोलते हैं। कोई दिक्कत आई? प्रकाश के गमन के पथ को किरण कहते हैं। हो गया ये बात। अगला क्या है? निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है। अच्छा, निर्वात समझते हैं क्या होता है? जिस माध्यम में कुछ न हो, हवा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। मान लीजिए ये दीवार है तो ये दीवार हो गया। अभी वातावरण में क्या है? हवा है। नदी में क्या है? पानी। अगर पानी में कोई आर पार घुस रहा है तो माध्यम है, पानी में वो प्रवेश कर रहा है। अगर वो कांच है तो कांच में प्रवेश कर रहा है। और एक यहाँ हवा है तो ये वायु हो गया यहाँ पे। और निर्वात होता है जिसमें वायु भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। आइए देखते हैं। तो हमने क्या बोला कि निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है, तो कितना होती है? बढ़ो आगे। आइए, निर्वात में प्रकाश की चाल, निर्वात में प्रकाश की चाल कितना होता है? 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। 3 लाख, 30 लाख नहीं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार 10,000 लाख, 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। या बोल सकते हैं 3 गुने 10 के पावर 5 किलोमीटर प्रति सेकंड, या बोल सकते हैं 3 गुने 10 के पावर 8 मीटर प्रति सेकंड। फर्क बुझाया? ये किलोमीटर है, बच्चा को लग रहा होगा मास्टर साहब को तो याद ही नहीं है। अरे ये 10 के पावर 5 लिख दिए, बकलवा, यहाँ हम किलोमीटर लिखे हुए हैं, यहाँ है मीटर। बात समझ में आया क्या? ये पच गया। आइए, ये निर्वात में हो गया। हाँ, अगर वायु कहे या हवा कहे, सुनो रे, वायु कहे या हवा कहे, तो वायु या हवा में जो प्रकाश की चाल होती है ना, बात सुनिए, इससे थोड़ा कम, निर्वात से थोड़ा कम। कभी कभी साइंस में माना गया है कि निर्वात में और वायु में प्रकाश की चाल लगभग समान होती है, समान नहीं, लगभग समान। तो लगभग समान को इसे बोलते हैं। कितना? 3 गुने 10 के पावर 8 मीटर प्रति सेकंड। सुनिए सुनिए सुनिए, ये चीज हमने बोला क्या, इतना बोला एग्जैक्टली नहीं ना, इससे कम, इससे कम लिखे देते हैं, निर्वात से कम लिख देते हैं, निर्वात से थोड़ा कम, थोड़ा कम, इससे थोड़ा कम। लेकिन साइंस में माना गया है कि लगभग लगभग निर्वात में जो प्रकाश की चाल होती है वही वायु या हवा में प्रकाश की चाल होती है। कोई दिक्कत? बात ही पचा क्या? नहीं पचा, पच गया। आइए अब देखिए पानी में प्रकाश की चाल, पानी में प्रकाश की चाल सीधे पहले दे, पानी में प्रकाश की चाल 2,25,000 किलोमीटर प्रति सेकंड, 2,25,000 किलोमीटर प्रति सेकंड। पानी में प्रकाश की चाल 2,25,000 किलोमीटर प्रति सेकंड। सर कांच में बता दीजिए, कांच में प्रकाश की चाल 2 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, बोलिए 2 लाख किलोमीटर। तो मेरे भाई निर्वात में प्रकाश की चाल बोलिए, आप लोग कह रहे हैं बोलिए ना, कहा चुप जा बैठल है। निर्वात में प्रकाश की चाल 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, या बोल सकते हैं 3 गुने 10 के पावर 8 मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, कोई दिक्कत? अगर हम 3 गुने 10 के पावर 8 मीटर प्रति सेकंड, 3 गुने 10 के पावर 5 किलोमीटर प्रति सेकंड, ठीक है। कांच में प्रकाश की चाल 2 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, पानी में प्रकाश की चाल बोलिए 2,25,000 किलोमीटर प्रति सेकंड। कोई दिक्कत? एक चीज और, विभिन्न माध्यमों में प्रकाश की चाल भिन्न भिन्न होती है। मतलब इसका मतलब अलग अलग माध्यम में प्रकाश की चाल अलग अलग होती है। ठीक है, बात समझे? आपको अगर रोड पर दौड़ा दे, वो स्पीड दौड़ रहे हैं रोड पर, दौड़िए रोड पे, आए वो आपको जोतल खेत में कदवा किया उसमें दौड़ा दे, फर्क पड़ रहा है? तो रोड अलग माध्यम हो गया, वो कदवा में जो दौड़ा दे वो अलग माध्यम हो गया। ठीक है, बात पचा कि नहीं? तो वही प्रकाश को निर्वात में दौड़ा रहा है वो अलग अलग हो गया। ठीक है, अब प्रकाश को पानी में दौड़ा रहा है, प्रकाश को कांच में शीशा में दौड़ा रहा है, हाँ, तो ये अलग अलग है। चलिए तो भाई वही बात हमने लिखा है, विभिन्न माध्यम में प्रकाश की चाल क्या होती है? भिन्न भिन्न होती है, भिन्न भिन्न होती है। चलिए निर्वात में हम तो लिख दिया अभी, फिर भर दें 3 गुने 10 के पावर 8 मीटर प्रति सेकेंड, 2,25,000, लगभग इतना ही नहीं दें, लगभग में न इस पर निर्वात से थोड़ा कम, निर्वात से थोड़ा कम। अच्छा वायु में यहां आइए, निर्वात से थोड़ा, हाँ लगभग। देखिए विज्ञान माना है, बहुत लोग बताए हैं, वैज्ञानिक बताए हैं कि निर्वात में प्रकाश की चाल लगभग लगभग वायु में प्रकाश की चाल की बराबर होती है, तनके कम होता है उसमें। ठीक है, बस। और जल मतलब पानी में 2,25,000 किलोमीटर प्रति सेकेंड, ठीक है, इसका हो जाएगा 2 लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड।
बात समझ में आया? हाँ, वायु में प्रकाश की अपेक्षा, वायु में प्रकाश की चाल निर्वात की अपेक्षा थोड़ी कम होती है, थोड़ी बहुत कम या लगभग बराबर होती है। ये बात पचा क्या? अब जिससे पूछेंगे बता देगा। कुणाल खड़ा हो, एगो सवाल बताओ, पहले सास के नाम बताओ। नहीं मालूम है, तनका मनका आप लोगों को हंसाने के लिए। देखिए पढ़ने के समय किसी किसी बच्चा को नींद आने लगता है, लेकिन ये सब बात सुनेगा तो नहीं नींद आएगा। हाँ बताओ, निर्वात में प्रकाश की चाल थोड़ी सी कम होती है। निर्वात में प्रकाश की चाल तुमसे पूछे हैं
2,25,000।
3 लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड, या बोल सकते हैं 3 गुना 10 के पावर 8 मीटर प्रति सेकेंड। राहुल भाई खड़ा होइए। जल में प्रकाश की चाल बताइए, जल में
2,25,000 किलोमीटर पर सेकेंड।
खड़ा बढ़ जाइए। आप बताइए कांच में प्रकाश की चाल।
2,25,000।
हाँ बहुत बढ़िया, ठीक है। हाँ तुम बताओ।
2 लाख किलोमीटर
हाँ 2 लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड। हाँ बढ़ जाइए। अब आइए, प्रकाश स्रोत किसे कहते हैं? हमने प्रकाश के बारे में पढ़ लिया। प्रकाश क्या है? एक प्रकार की ऊर्जा है जिसकी सहायता से हम वस्तुओं को देखते हैं, ठीक है। ये बात पचा क्या? प्रकाश के गुण को हमने पढ़ा कि प्रकाश सीधी रेखा में चलती है, ठीक है। प्रकाश के दो रूप है, एगो कण और एगो है तरंग। प्रकाश कण के रूप में क्या है? फोटोन। प्रकाश तरंग के रूप में क्या है? विद्युत चुंबकीय तरंग। प्रकाश जिस पथ पे चलता है उसको किरण कहते हैं। बात समझे? प्रकाश के विभिन्न माध्यमों में प्रकाश का निर्वात में, प्रकाश की चाल निर्वात में सबसे अधिक होती है। निर्वात में कितना होता है? 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। पानी में कितना होता है? या कथी सब या हम बोले, पानी में कितना होता है? 2,25,000 किलोमीटर प्रति सेकंड। और जो कांच में होता है वो 2 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। क्लास में ही याद हो जाना चाहिए, याद करवा के जाएंगे, याद रखिएगा, ठीक है। कोई दिक्कत? ये बात पचा क्या? अच्छा ज्यादा हम तेज चल रहे हैं नहीं ना, इतना स्पीड में समझ में आ जाएगा ना? हाँ ये लोगों को पूछ रहे हैं, कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। मजा आए तो कमेंट कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिएगा। चलिए, तो प्रकाश स्रोत होता क्या है मेरे भाई? तो प्रकाश जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है, जिस पदार्थ से प्रकाश निकलता है, जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है उसे क्या कहते हैं? प्रकाश स्रोत कहते हैं। स्रोत मतलब देना, प्रकाश स्रोत मतलब प्रकाश स्रोत करना, देना, सोर्स, ठीक है। लाइट सोर्स न कहता है। आपके पापा में क्या है? पैसा का सोर्स, ठीक है। वहां से लाते हैं, हमको दे देते हैं, ठीक, दे भी देते हैं। आए वहां से लाते हैं और कहाँ दे देते हैं? दुकानदार को। कॉपी कलम खरीदते हैं, समोसा वमोसा खाते हैं, दे देते हैं। तो पप्पा जी क्या है? पैसा के सोर्स हैं। कि बात समझे? आंख जमीन उमीन में, जमीन क्या है? वो अनाज का सोर्स है, वो अनाज देता है हमको, ठीक है। तो भाई प्रकाश का सोर्स क्या है? प्रकाश का स्रोत, जो प्रकाश देता हो प्रकाश का स्रोत है वो। सर प्रकाश के स्रोत क्या प्रकार के हैं? अरे सुनिए, इसका एग्जाम्पल, सूरज से प्रकाश मिलता है। मनीष खड़ा हो जाओ।
मनीष खड़ा हो जाओ। तुम इसको डिस्टर्ब करा, हम तुमको देख लिए। तुम हमको डिस्टर्ब करो ना यहाँ, मतलब यहाँ पूछो ना हमसे सवाल उवाल, हमको डिस्टर्ब करो, उसको क्या डिस्टर्ब कर रहा है तुम, कहाँ रहेगा। चलो भाई, हाँ हमने क्या बोला कि भाई हम कहाँ थे? प्रकाश के स्रोत पे। सूरज से प्रकाश निकलता है क्या भाई? तो प्रकाश स्रोत हो गया। बिजली के बल्ब से प्रकाश निकलता है क्या? नहीं निकलता है। हमने क्या बोला? बिजली के बल्ब से प्रकाश निकलता है? नहीं, जलता हुआ बिजली का बल्ब होना चाहिए। लालटेन से प्रकाश निकलता है क्या? नहीं। फिर कौन जी बोला है? लालटेन से नहीं, जलता हुआ लालटेन से निकलता है। लालटेन बुतैले से प्रकाश निकलेगा रे? मोमबत्ती बुतैले से प्रकाश निकलेगा? जलता हुआ मोमबत्ती। तो ये सर आप भी गलती लिखे हैं। हाँ, हम जानबूझ के गलती लिखे हैं, हम तो अभी तक इधर देखे नहीं है, सिर्फ हमको ध्यान गया होगा तो यहां गया होगा, लेकिन हम जो टाइपिंग किए हैं खुद, तो हम जानबूझ के गलती लिखे हैं इसको, ठीक है, कि बच्चा को यहाँ पे बहुत गलती करता बच्चा। सूरज तो भाई सही में है, वो सूरज ऑलरेडी जल रहा है पर ना, समझे, लेकिन ये तारे भी वही बात है, लेकिन बल्ब नहीं, जलता हुआ बल्ब, जलता हुआ बल्ब, ठीक है। लालटेन नहीं, जलता हुआ लालटेन, मोमबत्ती नहीं, जलता हुआ मोमबत्ती। तो जिससे पर, अच्छा इनसे प्रकाश निकलेगा? इन्हें निकलेगा? अच्छा टी शर्ट से नहीं। अच्छा बात समझ में। अच्छा ये राहुल भाई के बैग से नहीं निकलेगा। चलिए ये बात समझ में आया। अब हाँ, मोमबत्ती से निकलेगा? फिर यस सर, फिर यस सर, मोमबत्ती से नहीं निकलेगा, जलता हुआ मोमबत्ती से निकलेगा, ठीक है। बढ़े आगे। हाँ, एक और चीज होता है, जुगनू जानते हैं? जुगनू, भगजोगनी, गर्मी के महीना में रात में बढ़ता रहता है, मक्खी कीड़ा होता है, समझे, उड़ता रहता है ना तो बढ़ता रहता है उसमें। हाँ, बात समझ में आया? अब प्रकाश के स्रोत दो प्रकार के हैं भाई, ये नहीं ये आप ही लोग करें। अब कैमरा मैं खुद के ना चल इन्हें आने का मतलब हमारा तरफ देखिए, ठीक है। सुनिए, प्रकाश स्रोत दो प्रकार के, इधर चार है, दो प्रकार के, क्या प्रकार के? अब देखिए, हम भी थोड़ा बहुत सीखे हैं कि बच्चा लोग को हंसाना चाहिए क्लास में, मजा आएगा, तो वही कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, धीरे धीरे हो जाएगा। चलिए, तो प्रकाश स्रोत दो प्रकार के, एक होता है प्राकृतिक प्रकाश स्रोत, एक होता है मानव निर्मित प्रकाश स्रोत। सुनिए, प्रकाश स्रोत क्या प्रकार के? दो प्रकार के। एक होता है प्राकृतिक प्रकाश स्रोत, प्राकृतिक मतलब जो प्रकृति द्वारा दिया गया है, और एक होता है मानव निर्मित प्रकाश स्रोत। ए भाई इधर देख रहे, बात पचा क्या? तो हमने सुनो, प्रकाश स्रोत किसे कहते हैं?
एक रहेगा जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है प्रकाश स्रोत है। अब देखिए, सूर्य हम पृथ्वी वासियों के लिए एक प्रकाश का सबसे बड़ा प्राकृतिक स्रोत है। सूरज से बड़ा कोई प्राकृतिक स्रोत नहीं है। जितना सूरज प्रकाशित करेगा, जितना वस्तु को, जितना चीज को वो करेगा दूसरा कोई, तो सूरज जो है सबसे बड़ा प्राकृतिक स्रोत है। ठीक है, हम लोगों को, हम जो पृथ्वी वासियों के लिए सूरज सबसे बड़ा प्राकृतिक स्रोत है। ठीक है, अब देखिए, सूर्य हम पृथ्वी वासियों के से लगभग 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। यानी सूर्य से पृथ्वी की दूरी राइट बताइए ना, लगभग 15 करोड़ किलोमीटर। सूरज से पृथ्वी की दूरी लगभग 15 करोड़ किलोमीटर। अच्छा सर, एक बात यहां नहीं लिखा हुआ, क्या सर? सूरज की जो प्रकाश है, सूरज से पृथ्वी पर आने में कितना समय लगता है? तो प्रकाश को पृथ्वी पर आने में कितना समय लगता है मेरे भाई? 8 मिनट 20 सेकेंड। 8 मिनट और तो डायरेक्ट बोल सकते हैं 500 सेकेंड। हाँ, लगभग में तनका तनका सेकेंड में बढ़ता घटता है। ठीक है, तो 8 मिनट 20 सेकेंड लगता है। तो भाई पृथ्वी से सूरज की दूरी लगभग 15 करोड़ किलोमीटर। ठीक है, सूरज से जो पृथ्वी पर प्रकाश आता है उसका कितना समय लगता है? अच्छा कुणाल को बात बताओ, ससुराल जाने में कितना समय लगता है पूरा?
ओकरा तो 2 मिनट में लगता।
2 मिनट में दौड़ते।
दौड़ते चल जाता है।
अच्छा चल ठीक है।
लोटा छिपा ले।
ऐ सुनो, हम क्या बता रहे थे, ये बात पहले 50 हो। प्रकाश स्रोत क्या है? जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है प्रकाश स्रोत है। ठीक है, हमने प्रकाश स्रोत के दो प्रकार बताए, चार है, दो प्रकार बताए, कौन कौन? प्राकृतिक प्रकाश स्रोत, मानव निर्मित प्रकाश स्रोत। हमने बताया दो प्रकार का भी लिखा हुआ है आगे परिभाषा भी, टेंशन मत लीजिए। प्राकृतिक प्रकाश स्रोत, ठीक है, बात समझे क्या? दूसरा है मानव निर्मित प्रकाश स्रोत। अच्छा एक मिनट, प्राकृतिक प्रकाश स्रोत क्या? जो प्रकृति द्वारा बनाया गया है। मानव निर्मित प्रकाश स्रोत क्या? जो मानव के द्वारा बनाया गया है। अब बताइएगा सूरज क्या है, सूर्य क्या है? आप बताइए भाई, सूरज क्या है? प्राकृतिक प्रकाश स्रोत की मानव निर्मित प्रकाश स्रोत? अच्छा, जलता हुआ मोमबत्ती बताएंगे, जलता हुआ मोमबत्ती, सीधे मोमबत्ती नहीं, ये बताइए प्राकृतिक की मानव निर्मित? मानव निर्मित। तो
हुआ मोमबत्ती मानव
तुमसे पूछे हैं, यहाँ खड़ा किए हुए आदमी, फटर फटर वैसे नहीं कीजिए। आप लोग कर सकते हैं फटर फटर, क्योंकि आप लोग तो हम पहुंच भी नहीं करेंगे। आप लोग बोलिएगा, दूसरा से पूछे समझिए हम ही से पूछ रहे हैं, ठीक है, आप लोग बोलिएगा जरूर। तो जलता हुआ मोमबत्ती क्या होगा? मानव निर्मित प्रकाश स्रोत। अच्छा ये बताइए, जुगनू, जुगनू जो है वो क्या है? प्राकृतिक प्रकाश स्रोत है कि मानव निर्मित? कुणाल बताएगा, रुको। हाँ, क्योंकि इसको हम नहीं बना सकते, ये प्राकृतिक प्रकाश स्रोत है। जलता हुआ लालटेन मानव निर्मित प्रकाश स्रोत। बैठ जाइए, बढ़े आगे। हाँ, यहाँ ध्यान दे, प्रकाश स्रोत क्या प्रकार के? प्राकृतिक प्रकाश स्रोत, मानव निर्मित प्रकाश स्रोत। प्राकृतिक प्रकाश स्रोत क्या है? जो प्रकृति द्वारा बनाया गया है, ठीक है, वैसी वस्तु जो प्रकाश उत्सर्जित करती है और वो प्रकृति द्वारा बनाए गए हैं। कौन कौन हो जाएगा इसमें? सूर्य, तारे, चांद। चांद का अपना प्रकाश नहीं होता है वो, हाँ जुगनू, जुगनू, जुगनू हो जाएगा। हाँ, जिसको भवजोगनी कहते हैं। हाँ, मानव नहीं तो क्या हो जाएगा? जलता हुआ बल्ब, जलता हुआ बल्ब, लालटेन, और जलता हुआ मोमबत्ती। अच्छा जी भी है, बहुत है, ठीक है। अब कथी लिख दे, टॉर्च भी लिख सकते हैं। हाँ, बल्ब में सब आ जाएगा, फिलिप्स के बल्ब, ये क्या कहता है, उषा के बल्ब आ जाएगा, तूफान के बल्ब आ जाएगा, ठीक, तूफान के पंखा होता है। चुप, मुंह बंद। हाँ चलो, सुन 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 सुन, अब देखो ये बात पचा क्या? थोड़ा बहुत शोर हो रहा है, इससे आपको दिक्कत नहीं होगा, लेकिन हम जो बोल रहे हैं वो आपके कानों तक पहुंच रही है, ठीक है। ये कोचिंग में पढ़ाई हो रही है, समझिए आप लोग भी कोचिंग में ही हैं, इस तरह का पढ़ाई कीजिए। आइए अगला क्या है? प्रकाश के हाँ बैठ जाओ, तू बैठ जाओ, थक गया होगा, बैठ जाओ। प्रकाश के जितने भी स्रोत हैं उनमें अन्य प्रकार की विभिन्न ऊर्जा को प्रकाश में बदला जा सकता है। यानी हम क्या कर सकते हैं, किसी किसी अन्य ऊर्जा को हम प्रकाश ऊर्जा में बदल सकते हैं। जैसे रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में, ठीक है, विद्युत ऊर्जा को भी प्रकाश ऊर्जा में बदल सकते हैं। जैसे बिजली का बल्ब है, बिजली का बल्ब है तो उसको हम उसमें कौन सा ऊर्जा है? विद्युत ऊर्जा है, क्योंकि हम करंट दे रहे हैं, विद्युत धारा दे रहे हैं। तो विद्युत ऊर्जा को किसमें बदल रहा है? प्रकाश ऊर्जा में, क्योंकि हम उसको विद्युत दे रहे हैं, बिजली दे रहे हैं, वो हमको क्या दे रहा है? प्रकाश दे रहा है। लालटेन में जो तेल होता है, ठीक है, तो उस तेल को हम किस ऊर्जा में बदलते हैं? खुद रासायनिक ऊर्जा होता है, तो रासायनिक ऊर्जा को किसमें? प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। लालटेन हो, मोमबत्ती हो, ठीक है। बात समझे क्या? इसमें किसी को कोई परेशानी नहीं। आइए, तो बिजली के बल्ब और टॉर्च में विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदला जाता है।
विद्युत के किसको? बल्ब, बिजली के बल्ब को, और किसको? टॉर्च को। तो ये सब क्या है, ये इसको हम विद्युत देते हैं तभी हमको प्रकाश देता है। लेकिन लालटेन है, मोमबत्ती है ना, है ना, लैंप, लालटेन आदि तेल में संचित रासायनिक ऊर्जा को किसमें बदलते हैं? याद रखिएगा, ये objective में पूछ देगा जरूर, ठीक है, कि बिजली के बल्ब को किस ऊर्जा से किस ऊर्जा में बदलते हैं। तो रासायनिक से प्रकाश में, प्रकाश से रासायनिक में, रासायनिक से प्रकाश में, विद्युत से प्रकाश में, प्रकाश से विद्युत ऊर्जा में। तो क्या इतना बोल दिया आप कंफ्यूजन हो गया, ठीक है। तो कुछ नहीं, आप समझिएगा। बोला है क्या, बिजली का बल्ब बोला, ओ बिजली का बल्ब विद्युत से प्रकाश ऊर्जा में बदलता है, ठीक है। अगर कहेंगे जलता हुआ मोमबत्ती, तो मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा से प्रकाश ऊर्जा में, कोई दिक्कत? बात पचा क्या? बढ़िया आगे। अगला टॉपिक क्या आता है हम लोगों का? प्रदीप्त वस्तु और अप्रदीप्त वस्तु। हमने क्या बोला था प्रकाश स्रोत में कि जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है उसे प्रकाश स्रोत, और जिससे न निकलता है उसको क्या नाम देंगे? सुनिए, तो आए प्रदीप्त वस्तुएं या दीप्तिमान वस्तुएं वैसी वस्तुएं होती हैं जिससे प्रकाश स्वयं उत्सर्जित होती है। वैसी वस्तुएं या वैसी पदार्थ जिससे प्रकाश स्वयं उत्सर्जित हो, मतलब स्वयं वो प्रकाश को निकाले, उसको क्या कहेंगे हम लोग? प्रदीप्त वस्तु, ठीक है। और जिससे प्रकाश नहीं निकले, जैसे दीवार हो गया, ये टी शर्ट हो गया, ये कॉपी हो गया, किताब हो गया, इससे प्रकाश नहीं निकलता है, वो अप्रदीप्त वस्तु। क्या है? अप्रदीप्त वस्तु। प्रदीप्त वस्तु को हम दीप्तिमान वस्तु भी कहते हैं, बात समझे? प्रदीप्त वस्तु को दीप्तिमान और अप्रदीप्त वस्तु को अदीप्तिमान। बात ही पचा कि नहीं पचा? जिस वस्तु से वह वस्तु जो प्रकाश स्वयं उत्सर्जित करे, खुद प्रकाश को उत्सर्जित करे, वो क्या है आपका? दीप्तिमान वस्तु। और जो प्रकाश उत्सर्जित ना करे वो क्या है? अप्रदीप्त वस्तु, ठीक है। बात समझ में आया क्या? चलिए, तो वही बात, प्रदीप्त वस्तु या आत्मदीप्त वस्तु या दीप्तिमान वस्तु किसे कहते हैं? वह पदार्थ जो है स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करते हैं उसे क्या कहते हैं? प्रदीप्त वस्तु। इसमें क्या क्या आ जाएगा? इसमें सूरज भी, क्या कहते हैं, तारे भी, जलता हुआ लालटेन, जलता हुआ बिजली का बल्ब, जलता हुआ मोमबत्ती। इसमें ना कहा है कि प्राकृतिक और मानव निर्मित, इसमें सिर्फ प्रदीप्त, जो प्रकाश निकाल दिया अपने अंदर से, जो स्वयं उत्सर्जित कर दिया प्रकाश, उसको क्या कहेंगे? प्रदीप्त वस्तु। <clears throat> यहाँ लालटेन ये सब जो लिखा ना, बल्ब, लालटेन, दीपक, ये सब इसमें जलता हुआ लगा लीजिएगा आप लोग, जलता हुआ बल्ब, जलता हुआ लालटेन, जलता हुआ दीपक। अब आइए, अप्रदीप्त वस्तु या अदीप्त वस्तु या अदीप्तिमान वस्तु किसे कहते हैं ना? वह पदार्थ जो प्रकाश उत्सर्जित नहीं करते उसे, जैसे पत्थर हो गया, टेबल हो गया, कुर्सी हो गया, ये सब हो जाएगा, ठीक है, समझे, किताब हो गया, ये सब अप्रदीप्त वस्तु। अच्छा, ये बात पचा, इतना बात जितना हम लोगों ने आज पढ़ा पच गया, रिवीजन हो जाए। आइए, तो रिवीजन यही objective से होगा। रिवीजन किससे होगा?
objective से। अब आप लोग एक बार रिवीजन करिए, फ्लैश बैक जाइए, दिमाग को घुमाइए, फिल्म में जाता है ना, मूवी में जैसे वैसे, और जो जो हमने पढ़ा उसको रिवीजन कीजिए। आइए क्वेश्चन का जवाब दीजिए। प्रकाश एक प्रकार की क्या है? रुको, जिससे पूछेंगे, अब जिससे पूछेंगे वो जवाब देगा। फटर फटर जो किया उसको बुखार लगा देंगे। आफ्ताब तुम्हें आदत है, तुम खाएगा भर पेट। खा लड़की। प्रकाश एक प्रकार की क्या है? पैसा है, ऊर्जा है। ठीक है, एक जवाब ठीक हुआ। चलिए प्रश्न नंबर 1 क्लियर हो गया। आइए प्रश्न नंबर 2। हाँ, आप लोगों से भी क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ध्यान दीजिएगा। हाँ, लास्ट में ये कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। क्या कमेंट कीजिए, कमेंट क्या करना है बोलिए। कमेंट ये करना है कि सर हमारा ये 15 को जो आप दिए ना, 15 सही हुआ ना, तो ईमानदारी से बोलिएगा 14 को सही हुआ, ईमानदारी से बोलिएगा सर एक को सही नहीं हुआ, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 आप लोग देख लीजिए और अपने से पहले से आंसर कर लीजिए। प्रकाश डैश रेखा में गमन करती है। प्रकाश डैश रेखा में, चलो अमरजीत कुमार, प्रकाश डैश रेखा में गमन करती है, सीधी रेखा में। प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है। आप लोगों को ये मालूम था क्या? अरे आप लोगों से पूछते हैं, कहे नहीं बता रहे हैं आप लोग, और उनमें से कैसे बोलेगा रे, हमरा सुनाई देगा? और कमेंट में बोलिए, कमेंट में। चलिए, प्रकाश के कितने स्रोत है? रुक रुक, तुम तो उसमें, चलो हाँ तू करा दिव्या। दो स्रोत है, कौन कौन बोलो? जाओ रे बकलेली। प्राकृतिक प्रकाश स्रोत और मानव निर्मित प्रकाश स्रोत। आप लोगों को मालूम था क्या इसका आंसर? नहीं मालूम था। हम समझ गए आप लोगों को नहीं मालूम, हम समझ में आ रहा है हमको। अब बैठो। हाँ प्रेम जी, प्रकाश का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? सूर्य। समझ में आया इसको। अरे हाँ, ई पेन से चलाएंगे तो ठीक रहेगा। 4 नंबर प्रश्न हो गया। आइए अगला प्रश्न। प्रकाश कण के रूप में क्या है? प्रकाश कण के रूप में क्या है? प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन हो, न्यूट्रॉन हो, फोटोन है। हाँ ई खड़ा हो टकलू भाई, आए प्रोटॉन। वाह, तो दहेज में तोरा एगो बकरी फ्री, ठीक है। प्रोटॉन बोला है वो। अच्छा इनमें से बताओ कौन? ABCD D आए बोला, फोटोन बोला है रे, फोटोन बोला, हमको लगा प्रोटॉन बोला है, ठीक है, हमको लगा था प्रोटॉन बोला है वो। हाँ चांद खड़ा हो। पानी में प्रकाश की चाल होती है कितना? पानी में प्रकाश की चाल, हाँ पानी में सी और आई में सी ना, हमको लगा वो सी बोल रहा है। पानी में प्रकाश की चाल 2,25,000 किलोमीटर प्रति सेकेंड। आप सुनिए, अगर कांच में पूछे तो रे भाई ओकरा से पूछ रहे हैं, खड़ा भेले देख न उधर।
2 लाख।
पानी में, कांच में प्रकाश की चाल किलोमीटर प्रति सेकेंड। अरे तब तोरा ये 2 लाख किलोमीटर नहीं तुमको बोलने आया सही से। अगर तोरा से कोई पूछेगा कि बताओ ससुर के नाम कथी, तो बताएगा? है नहीं बता पाएगा। चल हाँ, अच्छा, निर्वात में प्रकाश की चाल, हाँ राम भरोस, राम भरोस, निर्वात में प्रकाश की चाल तनी जोर से बोले, खा कैले का ना,
3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड।
यही आवाज आवे के चाहिए। 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, ठीक है। हाँ, तब तीनों हम रिवीजन करा दिए। प्रकाश की चाल डैश माध्यम में सबसे अधिक होती है। किस माध्यम में सबसे अधिक? रोहन, रोहन खा पी के तंदुरुस्त है होता तू, तनी पढ़ाइए में तंदुरुस्त बना। हाँ, निर्वात में सबसे अधिक। अरे पढ़ता है लड़का, ध्यान दिया था इसमें। कोई बताया है पीछे से गिरे नहीं आए कोई? रितेशवा क्लास के बाद तू भेंट करके जनावरा से। बैठो बैठो। ये इतना ना खा पी के चलाता है कि हम खाता रहता है क्लास में, कम खा के आयल कर। आइए, हाँ, प्रकाश की चाल डैश माध्यम में सबसे कम होती है। इसमें कौन में सबसे कम है प्रकाश की चाल? प्रकाश की चाल, हाँ, आप बताइएगा भाई। कांच में सबसे कम है, क्योंकि देखिए निर्वात में तो सबसे अधिक होती है। निर्वात और वायु में तनिक मन का हेरफेर है, और इसमें 3 गुना 10 के पावर 8 मीटर प्रति सेकंड, इसमें 2,25,000 किलोमीटर प्रति सेकंड, और इसमें 2 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, ठीक है। अब क्या बोल रहे हैं आप लोगों को नहीं सुनाई दे रहा है। आइए नवा प्रश्न, आइए कौन बताएगा रे? आए खड़ा शिवम, शिवम अब के बगल में, हाँ कोई नहीं बोलेगा उसको। प्रकाश के गमन के पथ को डैश कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रकाश जिस पथ पे गमन करता है, जिस रास्ता पर चलता है, उसको क्या कहते हैं? बोलो। अखाड़ा तू किरण पुंज कहते हैं। हाँ तू बता। रेखा, अच्छा ठीक है, ठीक। तू रुक, तू कला छड़बड़ कर रहा है, ओका दोनों को खड़ा कर पहले। हाँ जितेंद्र जी क्या कहते हैं बताओ तो? तू रेखा के बदला तू कहे सुरेखा। चल चल वो फिक्स हो, खत्म है, इतना देर समय ना लगेगा। एक बार हम पढ़ा दिए, 2-3 बार इसको बोले हैं लगातार। अरे कौन? हाँ रोहन बोलो। प्रकाश, ठीक ठीक ठीक। अब तो कहानी खत्म हो, अब एक के तो बच रही हो किरण। प्रकाश के गमन के पथ को क्या कहते हैं? किरण कहते हैं। प्रकाश के गमन के पथ को क्या कहते हैं? प्रकाश के गमन के पथ को किरण कहते हैं। इस पर समय हमने दिया था, इस पर समय हमने दिया था कि जिस रास्ता पर हम लोग चलते हैं उसे सड़क कहते हैं, लेकिन प्रकाश जिस पर चलेगा उसको क्या कहेंगे? किरण कहेंगे। अरे अब खड़ा रखिए, कौन रे खड़ा तो प्रकाश बोले रहो, खड़ा, ठीक है। क्या होगा? किरण। हाँ कुणाल जी फेमस ना, यही लड़का जो है, ये लड़का है, इसको मौसा कोई कहता है मौसा, ठीक है। हाँ कुणाल, जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है उसे डैश कहते हैं। ऑप्शन गायब है इसमें।
जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है उसे डैश कहते हैं, क्या कहते हैं? ना मालूम है? चले तुम सोनू खड़ा हो। जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है उसे क्या कहते हैं? प्रकाश निकलता है, पप्पा से पैसा निकलता है, पप्पा पैसा के स्रोत है। और जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है वो क्या होगा? किरण। खड़ा रखो। लड़की तुम बताओ। प्रकाश स्रोत, जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है उसे, और दूसरे पेन से ना लिखेंगे क्या तुम लोग भी है। प्रकाश स्रोत। इतना बकलोल अकलोल सब बैठ जाएगा क्लास में, हमको तो ये मालूम ही नहीं था। दोबारा हम कपार छिलवाते रुक, ठीक है। हाँ एक खा रख दोनों के। मनीष कराओ, वो कोई नहीं बोलना रे क्योंकि इसमें ऑप्शन नहीं है भाई, सब ऑप्शन वाला दे देता है, तुक्को लगा देता है कौन कौन। ठीक, हमने पढ़ाया वो बात आप लोग को भी कर रहे हैं, खाली एक से नहीं कहते हैं, आप लोग को भी कर रहे हैं। अब आप लोगों को लग रहा होगा तो कैसे पिक्चर दिखाएंगे सही में खड़ा करते कि झूठे खड़ा करते सर जी, कि वीडियो के अंत में दिखाएंगे कि कते बच्चा है इसमें, 150 करोड़ बच्चा है इसमें। हमार हिंदी समझ में आया तरह से क्या है? हाँ चला देख रहे मनीष। वह वस्तु जो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करती है, स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करती है, उसे क्या कहते हैं? सूर्य। अच्छा, वो तो एग्जाम्पल हो गए। हम दे रहे हैं ऑप्शन, प्रदीप्त वस्तुएं, अप्रदीप्त वस्तुएं, प्रकाश स्रोत। बोल क्या रे रंजन, तुम बता। प्रोदीना प्रदीप्त वस्तुएं, प्रदीप्तता दे फोड़ देंगे हम, बराती में आ रहे सब में ऑप्शन दे हम, बेहुदा रे सब में ऑप्शन देंगे तो कभी ऐसा भाई देखिए पढ़ाने का तरीका यूनिक, हमने बोला ना यूनिक, सबसे अलग, कहीं नहीं मिलने वाला आपको ये क्लास लेक्चर के साथ साथ objective नहीं मिलेगा कहीं। अरे तुम निकलो, निकलो निकलो, तुमको कहे तुम जाओ लेट, हाँ हाँ तुम जाओ ना घरे, तुमको लेट हो गया। हाँ फिर पापा फोन करेंगे, सर जी का वीडियो चालू, इतना क्लिप कर देना, सर जी लेट के आते हैं, हैं बउआ कहीं गया रात में, मतलब भोज उज खाए गया तो दिक्कत ना है, अब पढ़ के तनका लेट के पहुंचा, कई बजे छुट्टी करते हैं, इतना क्लिप कटवा देना है। आइए, सूर्य से पृथ्वी की दूरी लगभग, अरे रुको तुम बताएगी, बोलो
लगभग 15 करोड़ किलोमीटर।
तरी जोर से बोलो,
लगभग 15 करोड़ किलोमीटर।
लगभग 15 करोड़ किलोमीटर, 15 करोड़ किलोमीटर। के एम चलेगा, के एम चलिए।
होता है वो सोनू हम बताएंगे।
अच्छा अंतिम नंबर अभी है वो सवाल, अभी अब पीछू है सवाल। गौतम तुम बैठो, तुम तो सही बताइए, बताओ प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है?
हाँ 5 सेकेंड। हाँ बोलो। हाँ रोहन इस बार पास हो गया। अरे सेकंड में है तो 500 सेकंड बोलो ना भाई, या 8 मिनट 20 सेकेंड। ठीक है, अगला सवाल है रोहन बैठ जाओ। अलग तुम पढ़ाओ कहते ना चुन चुन भारती। निम्न में से किसे विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदल सकते हैं? विद्युत ऊर्जा को हम प्रकाश ऊर्जा में किसको बदल सकते हैं? विद्युत ऊर्जा से प्रकाश में, हाँ बल्ब को। ठीक है, बात सही बोली है, क्योंकि लालटेन मोमबत्ती जो हो गया ना, लैंप उसको रासायनिक से विद्युत अधिक प्रकाश में ऊर्जा में बदलते हैं। बात समझे भाई लोग? तो आज 14 को रहने देते हैं। हाँ एक को सवाल दे देते हैं जो आप लोग कमेंट कीजिएगा कि क्या दे दे, आइए दे दे। अरे हल्ला नहीं रे, किसमें से दे दें? अच्छा रुको रुको रुको, यही में से देते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 हुई जाएगी। प्रकाश के तरंग के रूप, प्रकाश को तरंग के रूप में डैश कहते हैं। प्रकाश ऑप्शन नहीं देंगे, प्रकाश को तरंग के रूप में डैश कहते हैं। अगर कमेंट नहीं कीजिएगा तो हम क्या करेंगे, हम अगला दिन बता देंगे क्या कर सकते हैं। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग साथ खूब मजा आता है, ठीक, क्लास में मजा आ जाएगा एकदम। ठीक है, तो इतना देर तक जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। हाँ वीडियो अगर अच्छा लगा आपको, आज क्लास समझ में जाने से लगा, आज के क्लास अगर सही में समझ में आ गया आप लोगों को, तो अपने दोस्तों के साथ भर भर करके शेयर कीजिए इस वीडियो को, बहुत दूर दूर तक पहुंचाइए। ठीक है, फिर मिलते हैं इसके अगले लेक्चर में। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ाई करते रहिए, रिवीजन करते रहिए। All the best.